न्यूज राइटिंग के बालिंग अपडेट की श्रिलंका ने शुक्रुआर को भारत को तीसरे वंडे में तीन विकेट सेहरा दिया मैज के दौरान सूरे कुमार यादव के विकेट पर बवाल मचा रहा भारत की पारी के 23 वे ओवर की पहली गेन पर सूरे कुमार श्राइक पड़ते बॉलिंग इस्पिनर प्रविन जैव इकरामा कर रहे थे उनकी आउफ सिस्टम के बाहर पड़ी बॉल पर सूरे कुमार ने स्वीप मानने की कोशिश की बॉल जाकर के सूरे कुमार के फैट पर लगी और श्राइक खिलाडियों के अपील पर फिल्ड अंपायर कुमार धर्मसिना ने उन्हें आउट करार कर दिया सूरे कुमार ने अंपायर के फैसले को चुनादी देते हुए डिसीजन रिविय सिस्टम का इस्तमाल किया पंजाब सही चुनावी राजु में कॉंग्रेस में खेस्तान मिटाने के फैसले के बाद में राहिस्तान की बारी आईगी राईस्तान में अब कॉंग्रिस हाई कमान जल्द मंत्री मंदल विस्तार, राजनितिक नियुक्तियां और संक्रटनात्मक नियुक्तियों का काम खत्म करने की गवायात में है सचन पाइलेट खेमे की मांगों का भी इसमें ध्यान रखा जाएगा पाइलेट खेमे से तीन या इससे ज़ादा विधायकों को मंत्री बनाया जा सकता है किस खेमे से कितने मंत्री बनेंगे यह भी तै नहीं एक्टर कार्तिकारेन की नई फिल्म कैप्टन इंडिया की गोशना कर दी गई है इस बात की जानकरी कार्तिकारेने खुद सोशल मीडिया पर कैप्टन इंडिया का पहला पोश्टर शेयर करके दी है इसके कैप्शन मों ने लिखा जब एक आदमी कॉल अफ ब्यूटी से आगे बढ़ जाए बड़े गर्व और संबान के साथ हम आपको और आपके लिए लाए हैं कैप्टन इंडिया असला महता के इंडिशन में बन रही है इस एक्शन ड्रामा फिल्म में कार्टिक एक पाइलेट के किरदार भी नज़र आएंगे और रॉनी, स्कुरूवाला और हर्मन भाविज़ा इसके प्रडूसर है पिटबुल नसली के डॉक के हमले में घायल हुए 11 साल के विशाल मेना के आज सर्जरी की गए सवाई मान सेंग इस्पिताल में डॉक्तर उसके जग्म देखकर के दंग रह गए डॉक्तर ने निगा कि ऐसा लग रहा है किसी कुत्ते ने नहीं बाग या शेड निखाया है करीब साड़े तीन गंटे चले ऑपरेशन के बाद विशाल का बाया कान पूरी तरह काटकर हटाना पड़ा है फिलाल आई सिउ में डॉक्तरों की टीम निग्रानी में उसे रखा गया है प्रदीश में 2 अगस्ते सभी कक्षाओं की बच्चों के लिए स्कूल खोलने की शिक्षा मंतरी गोविन सिंग डुटासरा की गोशना को मुख्या मंतरी अशोग घैलोत ने एक दिन बाद ही बदल दिया है सरकार ने 2 अगस्ते स्कूल खोलने की गोशना से यूटरं लेते हुए अब 5 मंतरियों की कमिटी बना दी यही कमिटी स्कूल खोलने की तारीक और किस कक्षा तक के बच्चों की स्कूल बलाया जाए यह तै करेगी इस समीधी में शिक्षा मंतरी गोविन सिंग डोटासरे के रावा स्वाल के मंतरी रगू शर्मा, क्रैशी मंतरी लाल जंग गटारिया, उच शिक्षा मंतरी भावर सिंग बाटी और तगनी की शिक्षा, राज्य मंतरी सुभाश गर्ग मौजूद है मौर्निक अप्रेट में सिलाह लित रही बने रही है यूसाइटीन के साथ नुमश्काफ वहीं कबर दौसर जली से सामना रही है जहां पर गुरुपूर्णिमा का पर्व बड़े ही धुमधाम से मनाया गया महारिया में गुरुपूर्णिमा उत्सव का आयोचन मनाया गया P.E.E.O. कैलाश जन मीना ने अपने अधिनस्त विध्यालों के शिक्षकों का कार्य माल्यानबन और तिलक लगा कर अभिनंदन किया है P.E.E.O. मीना ने अपने उत्वोधन में कहा गुरुजनों का अभिनंदन कर गुरु की महत्ता बताई दोसाड़ा प्रताना द्याबग रमेश जन्शर्मा ने वैदेक काल में चली आ रही गुरु शिश्य परंपरा पर प्रकाश भी डाला और व्याख्याता कमलेश गौतम ने अपने उत्वोधन में आज ए युक के वारे में शिक्षकों से गुरुतर दाईत प्रुजन के निष्ठा पूर्वग निर्वहन कर बल दिया है पीबीओ परिवार की ओर से कमलेश गौतम और रमेश अन्शर्मा ने प्रतानाचारे मीना का माल्यान बन और लेगनी भेट कर अभी नंदन किया है वहीं इस गरिमापूर्ण आयुजन के आभार व्यक्ति गया और इस अवसर पर सामल्राम मीना, महेश मीना, विजय मीना, विनोच शर्मा साहिद कई लोग उपस देग रहे वहीं खबर दौसर जली से सामना रहे है जहां पर गुरुपूर्ण निमा का पर बड़े ही धुमधाम से मनाया गया लालसो डुपकन के मंदावरी में रामानोज भागवत अचारे वैदिक संस्क्रत विध्या अश्रम में गुरुपूर्ण निमा महोच साह बना गया स्वामी रगना ताचारे महराज उज्यान की परम साने देवं दिशा निर्देशों में श्री एकसराठ भागवत अचारे जी महराज की क्रतिमा के समख्ष पुषबांजली अर्पित कर हर्शुलाज के साथ परुमनाया गया रामनोज आश्रम उज्यान से जुड़े हुए स्वामी के सबी शिश्यों अपने आध्याद में गुरु के चड़नों में पुषबारपित कर नमन किया है गुरु की तस्वीर पर पुषबार चड़ा करके विधिवत पूजा अर्चन की गई और आयोजकों ने आश्रम पर आने वाले सभी धर्म प्रेमियों को फ्रसाद उत्रिक किया मंडावरे स्तिरित आश्रम का उद्देश ये ब्रामन विध्यार्दियों को वैदिक संस्क्रत विध्यापीट वे ज्ञान उपलब करवाना है और इसी दोरान रामवतार बजाज अशोग वैजसाइट कई लोग उपस्रित रहे वही राहिस्तान के एपोर्ट से एक और बड़ी कपर सामना रहे है जहां पर राहिस्तान की राजधानी जैपुर के अंदर आज दस फ्लाइटों को रद किया गया है इसके अंदर कर एर इश्या, इंडिको और तमाम बड़ी फ्लाइट्स की कंपनियां हैं जिनकी फ्लाइट स्कॉाद रद किया गया है आखिर का रद करने की पीछे का कारण क्या कुछ कह रहा है आई देखते हैं हमारे इस खास रिपोर्ट में सरिवार को जैपुर एर पोर्ट से दस फ्लाइटों को रद कर जया गया इनमें एर इंडिया, स्पाइस जैट, इंडिगो, गो एर की फ्लाइटे शामिल है कुरुना की दूसरी लहर थमने के बाद में जैपुर एर पोर्ट से फ्लाइट उडान भी पर पा रही है वहीं सूरत के लिए जाने वाला एक विमान खराब हो गया जिसके बाद यातिरों के एर पोर्ट पर रोब किया गया है 18 जुलाई को एक 7-7 फ्लाइट को रद किया गया था चैपुर एर पोर्ट से जाने वाली 10 फ्लाइट को रद किया गया है और 17 फ्लाइट दो बजे उडान मरेंगी एरबोर्ट अथारिटी के अनुसार सुबह पॉनिस साथ बजे स्पाइज एड हम्दाबाद की फ्लाइट नमबर S.G. 34 सुबह 8.10 बजे इंडिगो गो एर मुंबई की फ्लाइट नमबर G. 8.390 सुबह 8.50 बजे गो एर कॉलकता की फ्लाइट नमबर G. 8.703 साइट कई फ्लाइटों को रद्द किया गया वहीं बादीवी का वाड नमबर 28 इमोडल वाड होगा और ऐसा पारशद महिंद्र दैमन ने बताया पारशद महिंद्र दैमन ने बताया कि शहर का प्रमुग वाड की रूप में जाना जाएगा वाड नमबर 28 पूछने पर बताया सरकार द्वारा मनोनित पारशदों में सरवादेक तीन पारशद मनाए गए वाड 28 से नगर पलिका शेतर के सरवागन विकास में मनोनित पारशदों से स्योग की पूर नाशा रहीगी जिस तरह सरकार ने इन पर विश्वास किया उसी विश्वास पर खराव तरने के लिए मनोनित पारशदों की एहम भूमिका होनी चाहिए साथी दैमन ने सभी मनोनित पार्षदों को बधाई एवं शुपकाम नहीं भी दी है आज के इस कारिक्रम स्वागत सम्मान के दौरान पार्षद महेंद्र दैमन दिलिप सैनी मनोनित पार्षद मुनीर खान राखी जैन का वाड की लोगों ने ढोल नगाडों के साथ में माला साफा शौल पेना करके सभी का मूँ मीठा कराया एवं ठंडाई विद्रित की जिस पर वाड वासियों का सभी ने आभार भी जताया है और कारेकरम के दौरान सल्मान मंसूरी, हनीफा खान, मनोहर, सन्नी जैन, अब्दुलमजीद, फूर पारषद, सुमेश विजय सिंग साहिद सैकडोर लोगों की मौसूद्गी में कारेकरम संपा नहीं हुआ बाभावा, चानु ने टोक्यो ऑलंबीग में भारत को पहला मैंडल दिला दिया है और वही उन्होंने उडन्चास किलोग्राम वेट के अंतरगर दोसुदू किलो वरसर उठागर के सिल्वर मैंडल भारत के नाम धरवाया है तो आईए एक नगा डालते हैं कुरी रिपोर्ट की और मीरा भाई चानू ने टोक्या उलम्पिक में भारत को पहला मैडल दिला दिया है उन्होंने 48 kg वैक केटेगरी में टोटल 202 kg बजन उठाकर के सिल्वर मैडल हासल दिया है इस तरहे देश को वेट लिफ्टिंग में 21 साल बाद उलम्पिक मैडल मिला है इससे पहले 2000 में सिडिनी उलम्पिक में कर्णम मलेशोरी ने ब्रॉंज जीता था मीरा भाई की सफलता इस माईने में खास हो जाती है कि वे 2016 रियो उलम्पिक में अपने एक भी प्रयास में सही दरीगे से वेट नहीं उठा पाई थी उनकी हर कोशिश को डिस्क्वालिफाइ कर दिया गया था मीरा भाई ने उलम्पिक में जाने से पहले कहा था कि टोक्यो उलम्पिक में जरूर मैडल जीतूंगी मेरे पास उलम्पिक खेलने का अनुभव है मैं अपने पहले उलम्पिक में मैडल जीतने से चूप गई थी तब अनुभव की कमी की कारण में मैडल जीतने में सफल नहीं हो सकी और 2016 में रियो ओलम्पिक से ओलम्पिक चैंपिन बनने तक कि उनकी कहानी जबरदस्त रही 2016 में जब वैं भार नहीं उठा पाई थी तब उनकी नाम के आगे डिड नॉट फिनिश लिखा गया था किसी प्लेयर से मैडल की रेज में पिछर जाना अलग बात है और क्वालिफाई ही नहीं कर पाना दूसरी बात है डिड नॉट फिनिश के टैग ने मीरा का मनुबल तोड़ दिया था और 2016 ओलम्पिक में उनके इवेंट के वक्त भारत में रात थी और बहुत कम ही लोगों ने वहन नजार देखा होगा जब वेट उठाते वक्त उनके हाथ अचानक से रुख गए यही वेट इससे पहले उन्होंने कई बार आसानी से उठाया था रातो रात मीरा भाई मैडल नहीं जीतने पर बस एक आम एथलेटिक रह गई है इस हार से भी डिप्रेशन में गई थी और उन्हें साइकरेटेस का साहरा भी लेना पड़ा था जो अपने ही बैयानों के अंदर उलस्ट कियोंकी लगाता रायस्तान के अंदर बयान वाजी के दौर सो चलता हे रहता है जी हाँ आप सभी तो बढ़ा दो कि अभी कुछ ही समय पहले शिक्षा मंदरी गोईं सिंक रुटासरा ने बयान जानी किया था और उन्होंने कहा था कि 2 अगस्ते से स्कूलों को खोना जाएगा और सभी स्कूलों को खोना जाएगा और इसी के साथ साथ अब इस बयान के उप कि अब अबिभावावावावखु के अंदर तो लगातार हाकार मचा हुआ था कि आखिर किस प्रकार से स्कूलों को बोला जा रहा है क्योंकि ना तो बच्चों की वैक्सिनेशन हुई है और ना ही बच्चों के लिए कोई टीग आएगां लेकिन वहीं कर इनके बयान बाज और इस बैटक के दौरान तारीख सुनिश्चित नहीं की गई थी कि आखिरकार किस तारीख को स्कूलों को खुला जाएगा तो आपने आखिरकार क्यों बोला कि दो तारीख को हम अगस्त में स्कूल बोलने जाएगा है इसी वो लेकर कि अब मुख्य मंत्रिय शोग गैलोग न की गई है और वहां का फील्डबैक क्या कुछ है उसी के अधार पर राहिसान के अंदर स्कूलों को खोला जाएगा और अभी सुनिश्चित नहीं है कि दो अगस्ते ही स्कूलों को खोला जाएगा या फिर इसकी डेश्ट को एक्स्टेंड किया हजा सकता है तो इसी के साथ अधे कि हमारी खास रिपोर्ट कि अकिरकार डोटाजला नहीं क्या कहा था और उसके बाद मुंक्य मंतरी अर्शूब गैलोज निसमें पलाटवार में क्या कुछ कहा सिक्साव भाग से तुड़े वे मनिमुट के मंतरी जी कि अध्यक्स्ता में जो केमिनेट और राजे मंतरी प्रिशती जो बैठक थी उसमें होए है पहला फैसला तो यह वा है कि विद्याले कोलने का दो अगत से पैसला हुआ है किसके लिए जो गाइडनाइन जारी की जाए प्रदीश के अंदर दो अगस्ते सभी कख्षाओं के बच्चों के लिए स्कूल खोलने की शिक्षा मंतरी गोविन सेंग्डोटास रखी घोषना को मुक्य मंतरी अशूक गहलूत ने एक दिन बाद ही बदल दिया है सरकार ने दो अगस्ते स्कूल खोलने की घोषना से यूटन लेते हुए अब पांच मंतरियों की कमीटी बना दी है यही कमीटी स्कूल खोलने की तारीक और किस कक्षा तक के बच्चों को स्कूल बुलाया जाए यह तै करेगी इस समीधी में शिक्षा मंतरी गोविन सेंग्डोटासरा के अलावा स्वास्ते मंतरी रगु शर्मा, क्रशी मंतरी लालचन कटारिया वहीं उच शिक्षा मंतरी राज्य मंतरी भवर सिंग भाटी और तकनी की शिक्षा राज्य मंतरी सुभाश गर्क मौझूद है शिक्षा मंतरी गोविन सेंग्डोटासरा ने एक दिन पहले गुरुवार की राद को कैबिनेट की बैठक के बाद दो अगस्त से सबी कक्षाओं के स्कूलों को खोलने की गोशना की थी स्कूल कॉलेज खोलने की SOP तैय करने को लेकर गया मुख्यांतरी शोग गहलोत ने शुक्रवार की राद वर्चूल बैठक करके शिक्षा मंतरी की गोशना को पूरी तरह पलट दिया है मुख्यांतरी शोग गहलोत ने का की कोवीड महामारी की संबावित तीसरी लैर को देखते हुए शिक्षाओं संस्थानों को खोलने की SOP के संबंद में गहन विचार विमर्श कर फैसला लिया जाना चाहिए इसके लिए मंतरियों की समीती भारत सरकार के स्वास्ते और मानव संसाधन मंतरा लियो ICMR के साथ जिन राजियों में स्कूल कॉलिज खुले हैं वहाँ से संपर करके उनके अनुभव और फीड़वेक पर चर्चा करेगी साथी भारत सरकार दोरा जारी दिशान निर्देशों की जानकारी लेकर के शिक्षान संस्थानों को खोलने की तारीक और एसोबी के संबन में निर्दय लिया जाएगा वहीं कबर सेड़वा से सामना रही है जहाँ पर दो मोटर साइकलों की गंभीर बिड़न्त हो चुकी है दोनों की मौके पर ही मौत हो चुकी है लाखराम थूड़ी सेड़वा स्कूल में प्रिंसिपल लगे हुए थे तो वहीं दूसरा बलगाव निवासी बताया जा रहा है इसी ख़बर पर ज़्यादा जानकरी के लिए हमारे साथ हमारे सभाता संजय सिंग जोटू की है तो संजय क्या है ये पुरा मामला जो भी अभी हाथ सा देखने को मिला है सर मैं बता दूँ आपको एक बाइक फेड़वा से जा रही थी और एक बाइक सद्राम की बेरी से आ रही थी आमने सामने दोनों की बेड़त होई उसी कारण दोनों का एक्सिडेंट हो गया संजय जी हाथ से की वजय क्या बताई जा रही थी तो इन में से जो दोनों लोग है वैं एक प्रिंसिबल बताई जा रहे है जी जी सर एक प्रिंसिबल है जो सेड़वा आई स्कुल में लगे हुए है तो प्रिशासन वहाँ पर मौजूद है अब परतासन मौजूद है पूरी जानकारी ले रहे है वही कबर राजदानी जापुर से सामना लिए जहांपर आरेज भड़ती परिक्षांग रिसर्ण्ड गोशे दोली के बाद में गोवें सरी नोटासरा मुश्किलों में फस्ते में नुसरा रहे हैं और इसी को लिकर के आज होंगा राजदानी जापुर के पत्रकार कॉरोनी के अंदर पूथ बाद मैं फू कर गया थो आएं निसने डालते हैं कुरी रिपोर्ट के और शुर्टा उलना, शुर्दाउंआ और राजिस्तान आरेज़ बैए निनामों के अंदर और इसी को लीकर के विबक्षि पायटी बिजेबी के साथ-साथ जन्ता उनके इस्तिवेगी मांग भी कर रही है साधियाज अनुचित लाब दिये जाने को लेकर के पत्रकार कॉलोनी चोरहा भागरोटा मंडल में विरोध पत्रशन किया गया साथी शिक्षामंती का फुदला भी फूका गया स्पाइस जैड का विमान नहीं बढ़ सका है ओडान जहां बड़ी कवरम आप सबी तक पहुचा रहे हैं जैपुर से सूरज जाने वाले विमान में खराभी आ चकी है तो वहीं बोईटिंग के दौरान सकने की खराभी का पता चला है विमान की जांस तो वहीं सुबह साथ बच्के 20 मिनिट पर विमान को होना ता रवाना लेकिन विमान में सवार तीज से अधिक यात्री परिशांग मैं सिकंद्रा थाने की लगातार बड़ी कारवाईया देखने को मिल रही है और एक बर फिर से 12 साल से फरार अरुपी को दस्तियाप कर लिया गया और वहाँ पर सगन अभ्यान की चलाया जा रहा है जिसके अंतरकर सभी बदमाशों की धर पकड की जा रही सिकंद्रा में थाना परवारी कमलेश मिना के दौरा परादियों की धर पकड के लिए टीमें कटित कर की जा रही कारवाई के दोरान थाना हाज़ा दोसा के स्थाई वारेंटी जो की चोरीवे नकबजनी के मामलों में 12 साल से फरार चल रहा था जिससे दस्तियाप करने में सफलता हसिल की तो वहीं कारेवाही करते हुए राम सिंग पुत्र भौरी लाल गूर्जर सिकंद्रा को गिरफतार किया गया थाना प्रभारी कमलेश मिन्ना के द्वारा वहीं थाना शेत्र को अपराद मुग्द बनाने के लिए हर संभाव प्रयास अभी किये जा रहे कॉंग्रिस के संगेटन महामंदरी वेनू गोपाल राद तक जैपुर पहुचेंगे यहां बड़ी ख़वरमाम सभी तक पहुचा रहे हैं और प्रदेश ब्रभारी अजय माकन भी आएंगे जैपुर वहीं सडग मार्क से शाम को पांच बजे जिल्ली से हो सकते हैं रवाना तो वहीं रात नौ बजे तक जैपुर पहुचेंगे गैलोट से मुलाकात भी करेंगे तो वहीं प्रदेश में प्रदेश में प्रतुनिडिव अंडल विस्तार को लेकर के चर्चा होगे नमश्कार स्वाइडर का न्यूज आइडिंग में मैं पुलिटे सक्षिन आप इसाथ आई प्रस लाते हैं अख्वार की सुनकिया मेरे साथ आप सभी को ददुकी राजी के अंदर मंत्री मंदर विस्तार 31 जुलाई तक संभव बताय जा रहा है तो वहीं आज केसी वेड़ को पाल जैपुर के अंदर पहुंचेंगे महीं साथ साथ प्रदेश विभारी अजय माकन ने पहले ही मुख्य मंत्री अशूग गयदूर और सच्चेंग दौनों से अलग अलग मुलाकात कर रखी है और उसी के बाद में उन्होंने फैसला भी क्या है कि अखिर किस प्रिकार से इस मंत्री मंदर का विस्तार किया जाए अभी तक अपने पत्ते ना गयलोत सक्कार ने बोले हैं नहीं जो कमीटी के अंदर प्रदेश व्रफारी बनाए गए हैं उन्हों ने खुले हैं और नहीं सचेंग पारिक ने बोले हैं अभी सब जगे अस्मंजत सा बना हुआ है और वहीं इसी बीच बड़ी वाद तो यह स और बता दू कि जब मंत्री परिक्षत की बैठक एक दिन पहले होई थी यानि कि जब गोविंच ने स्कूल पूलने की तारीक सुनिश्यत की ती कि दो अगस्त को स्कूल पूले जाएंगे उससे एक दिन पहले मंत्री परिक्षत की बैठक होई थी और उस बैठक के अंदर क यह डिसाइड नहीं किया गया था कि आखिरकार कितनी तारीक को खुला जाएगा लेकिन जब दोटास्रा का बयान सामना आया तो उसके दर्गत साफ साफ इसपश हो गया कि कि दो अगस्त से स्कूलों को खोला जाएगा और इसी को लेकर कि मुख्यमंत्री अशोग गैलोद नाराज होते में नजर आ रहे हैं क्योंकि उन्होंने का कि जब एक दिन पहले ही मंत्री पेडिशन की बैटर गुई तो उस दोरान ऐसा कुछ निड़नाय नहीं किया गया कि आकिकार किस तारीक को स्कूल खोला जाएगा लेकिन आपने स्कूल खोलने का समय बढ़ा दिया और इसी के साथ साथ उन्होंने यह भी कि आप सभी ना तो इसकी कोई गाइडलाइन बनाई है कि किस प्रकार से स्कूलों को खोला जाएगा और कैसे इसके अंदरकर बच्चे पढ़ाई करेंगे तो वहीं गयलोग ने एक और बात कहीं कि पांच मंत्रियों की सम्मेधी बनाई है जिसके अंदरकर मंत्री को मिल रहे हैं और एक बार कल फिल जम्मू के अंदर उड़ता वर ड्रोन दिखाई किया और हमारे जवानों ने उसको गिरा दिया जहां चैपंगो वाले ड्रोन के पांच किलो विस्वोटक समगरी निवरा मत्की गई है और इसी के साथ साथ आप सभी बदादों कि फ्लाइ कि जबाड़ी में आप सभी को जरूर दूआ लेकिन उसके पहले मैं आखवाल की सुख्यों मैं आप सभी को कोरुणा के अंपडों से अफकर पिर्वा दखा हूँ जिसके अंतरगत आप सबीको बता दूँ कि राजिस्तान के अंदर कोरुना के आखिडे कभी बढ़ते हैं तो कभी कम होते हैं कल की बाद के रहे तो कल 25 कोरुना की नई के सामने आए थे और उसके बाद में फिर बीते 24 गंटे के अंदर ही केसों का अखड़ा बढ़ चुका है और अब 33 कोरुना के नई के सामने नजर आए हैं इसके साथ फिलाल किसी की महत राजसान के अंदर कोरुना वाइलस के इसे नहीं हुई है लेकिन वही राहिसान की राज़नी जैपूर के अंतर 15 कोरोना की नई मामले मिलते वे नज़र आए हैं तो इसी के साथ अगबाल की सुर्कियों के अंतर तो फिडाल इतना ही बने रहे हैं न्यूसाइटीन के साथ नमश्वार राहिसान में शिक्षन संसान खोले जाने का मामला जिसके अंतरगत बड़ी ख़बर सामना रही है कई संगटनों ने मंत्री मंदल के फैसले पर सवाल उठा दिये हैं अब सरकार मामले में फूफ फूफ कर रख रही है कदम तो सरकार ने पांच अंतरों की समीदी गठित कर सुझ्जाओ मांगे वहीं समीदी अन्य राजों के अनुबव फीडबैक भी करेगी चर्चा मामारी की काल खेंड में तेज रफतार से फिल्मों की शूटिंग करने के मामले में अक्षा कुमार और अजय देवगन एक दूसरे को टक कर दे रहे हैं इस साल के लॉकडाउन को छोड़ दे तो अजय देवगन पिछले साल के दूसरे हाफ से लगातार कई प्रोजेक्ट की शूटिंग में बिजी हैं आलम ही आए कि एक प्रोजेक्ट के चलते वे दूसरे प्रोजेक्ट की शूटिंग में खासी देनी उन लगी है मिसाल के तौर पर अजय देवगन तीन बार बात अपने करियर के पहले वैब सो रोधर की शूटिंग करने वाले हैं उसके असर अजय देवगन की फिल्म मैडे पर पढ़ने वाला है शनिवार को जैपुर एरपोर्ट से 10 फ्लाइट्स को रद कर दिया गया वहीं सूरत के लिए जाने वाले एक विमान खराब हो गया जिसके बाद जात्रियों को एरपोर्ट पर रोग दिया गया और 18 जुलाई को एक साथ साथ फ्लाइट्स को रद कर दिया गया था श्रिलंका ने भारत को आखरी वंडे में तीन विकेट्स अरा दिया 227 रण के डार्गेट को श्रिलंका ही टीम ने 49 जुले ओवर में साथ विकेट के नुकसान पर हासिल कर दिया टीम इंडिया को 68 रण मनाने में साथ विकेट गवाना भारी पड़िया इसके वज़े से टीम 43.1 ओवर में 225 रण पर ओल आउट हो गई और मैच का स्कूरकार्ट देखने के लिए वहीं दिक्कट हो गई बारिश के वज़े से तकवर्ट लुएज मैथर्ड के तहट टीम इंडिया के टूटल में एक रण बढ़ाया गया DLS के मताबिक भारत का टूटल 226 रण रहा और श्रिलंगा की ओर से अविश्का फर्णांड है ने सबसे ज़्यादा 76 रणों की पारिखे गी राइस्थान के 28 जिलू में आज कूर्णा की वैक्सीन नहीं होने से वैक्सिनेशन अभ्यान ठप पड़ा है वहीं शुक्रवार की देर शाम केवल 1.9 लाग वैक्सीन की डोस के इंति सरकार को मिली है जिसे जैपूर सीकर कोटा अजमीर और जोदपूर में बिजवा दिया गया जैपूर में आज केवल शहरी शेत्री के चुनिंदा सेंटर्स पर ही वैक्सीन लगाई जा रही है राहिस्तानबाब, कॉंग्रिस, हाईकमान, जल्द, मंत्री, मंडल, विस्तार, राजनेदिक, नियुक्तियों और संगेट नात्मक नियुक्तियों का काम खत्म करने की कवायत में है पाइलेट खेमों की मांग कभी इसमें ध्यान रखा जाएगा और पाइलेट खेमें से तीन या इससे ज़्यादा विधायकों को मंत्री बनाया जा सकता है किस खेमें से कितने मंत्री बनेंगे ये आने वाला वक्त बताएगा तोक्यो उलंबिक में भारत ने पहला मैडल जीतिया है वेट लिफ्टर मेरबाई चानू ने महिलाओं की 49 kg वेट कैटेगरी में कुल 202 kg वजन उठा करके सिल्वर मैडल जीता है चीन की होज योई ने 210 kg वजन उठा करके गोल्ड मैडल जीता और इंडोनेशिया की कैंटी का विंडी ने ब्रांज जीता है सीसी दूसरी और भारती शूटर सौरप चौदरी 10 मीटर एयर पिष्टल इवेंट के फाइनल में साध्वे स्थान पर रहे सौरप 6 सीरीज के क्वालिफाइंग राउन में 600 में से 586 अंग हासिल कर पहले स्थान पर रहे थे लेकिन फाइनल में वच्छा प्रदर्शन नहीं कर सके महराश्ट में शनिवार को भी बारिशा कहर जारी रहा महीं गुलवार शाम से लेकर के अब तक बारिश से जुड़ी अलग-अलग घटनाओं में 136 लोगों की मौत हो चुकी है बोरी तरह प्रभावेट ठाने, रायगड, रतनगिरी, सतारा सांगली और कोड़ापुर जिलो से आठ हजार से जादा लोगों को NDRF, नेवी और आर्मी ने रेस्क्यों किया है दोसों से जादा गाओं का प्रमो किलाकों से संपर्क तूड गया पॉन मूवीज मामले में राज कुंदरा की ग्रफतारी के बाद में कयास लगाए जा रहे थे कि मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच शिल्पा शिटी को समान भीजीगी लेकिन अब ये जानकर ही सामना रहे कि एक्ट्रेस राज कुंदरा की कंपनी व्यान इंटर्सी से पहले ही इस्तिफा दे चुकी है शिल्पा साज़तर बिजनिस में कुंदरा की पार्ट्नर है पटावट दोरों में फिलाल उप रही बने वही निउस्टाइटीन के साथ नमश्वार टोक्यो अलब्बे को लेकर के एक और बड़ी कपड सामना ही है जिसमें मीरावाई चानू को सिल्वर मेडल फ्राप्त हुआ है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी लोकसवाद्यक्ष ओम बिड़ला ने बद्धाई भी दी तो वहीं चानू की जीत देश वासों के लिए फ्रेड़ला प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने नारी शक्ती ने फिर देश का नाम रोशन किया ऐसा कहा तो वहीं बिड़ला ने पूर्य देश को इस उपलवदी पर गर्व है और साथी साथ ओम बिड़ला ने भी ऐसी बात करी लिए हर्याना प्रदेश में एक और ऑक्सीजन प्लांट से आज से कैथल में शुरू होने जा रहा है जिससे अब कैथल जिले में ऑक्सीजन की किल्लत नहीं होगी है सिविल सर्जन कैथल डॉक्टर शालेंद्र ममलागाई शाली ने बताये कि 18 जुलाई को पहुची 2 करोड थी मशीनों को यहां इंस्टॉल कर दिया गया प्लांट से हर मिनिट 1000 लीडर ऑक्सीजन का उत्पादन होगा और कोरुना की दूसरी लहर में जब महमारी पीक पर थी तब सिविल अस्पितल कैथल में रुजाना करीब 14 लाख लीटर ऑक्सीजन की खबट हो रही थी लेकिन प्लांट की ऑक्सीजन शम्ता रुजाना 14.4 लाख लीटर होगी प्लांट चलू होने के बाद में ऑक्सीजन सेंडरल प्लाइन के जरिए सीधे मरीज के बैट तक सप्लाइ की जाएगी इससे मरीजों के परिजनों और अटेंडेंट को सिलेंडर उठा करके बटकने क जरूरत नहीं होगी क्योंकि अब तक अश्पिताल में या तो नीचे बने मैनी फोल्ड रूम में सिलेंडर लगा कर या फिर सीधे बैट के साथ सिलेंडर रखकर के ऑक्सीजन दी जा रही थी लेकिन प्लांट लग जाने के बाद मरीजों को काफी राहत दें जाएगी हरेने की रिवाड़ी में दिल्ली जैपूर हाईवे से जैसेंग पुरा खेड बॉर्डर पर अंदोलन कर रहे है किसानों के बीच आज भारती किसान यूनियन की निता राकेश टिकैत पहुचे लेकिसानों को दिल्ली में चल रही किसान संसत की जानकारी देने के लिए साथ ही किसान अंदोलन को और तेज करने के लिए प्रेरित करेंगे क्योंकि बिचली कुछ दिनों से बॉर्डर पर चल रहे हैं आंदोलन में किसानों की संक्या कम होती जा रहे है साथे आपको बता दें दिल्ली जैपूर हाईवे पर राहिस्तान की सीमा में जैसेंगपूर खेड़ा बॉर्डर पर 13 दिसंबर 2020 से किसान क्रशी कानूनों के विरोध में आंदोलन रत हैं और आंदोलन की शुरुवात में यहां पांच राज्यों के किसान मौजूद थे लेकिन 26 जनवरी की इंसा के बाद से लगातार किसानों की संख्या कम होती चली गई और अभी राहिस्तान मध्यप्रदेश वे कुछ अन्य राजवी किसान बॉर्डर पर मौजूद है पानिपत में आज भी धूप और छाओं के आँख उचोली देखने को मिलेगी आस्मान में आश्रंग के रूप से बादल चाय रहेंगी और बारिश नहोने के कारण अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्चेस तक पहुचेगा हवाओं की रफतार 13 किलोमीटर प्रती घंटा रहेगी और मौसम विबाग ने आज भी बूंदाबांदी के आसार बताए है पानिपत में बीते दिन तीन दिन से बारिश के अंतिजार है और बुदवार के बाद बारिश नहीं हुई है जिस कारण तापमान में लगातार बड़ोतरी के साथ गर्मी बढ़ गई और गर्मी और उमस ने लोगों को परिशान किया शुक्रवार को दिन बर कभी तीज धूप तो कभी घटा चाही रही है शनिवार को कुछ ऐसा ही मौसम बने रहने के आसार है और पानीबद में 13 जुलाई से मांसून सक्री होने के बाद अच्छी बारिश होई है शैर के मुकाबले दिहा सेत्र में अतेक बारिश गर्ज की गई हर्याना के रेवाडी जिले के मशूर काडला बाजार में शुक्रवार देरा जुएलरी शोरूम चोरों ने निशाना बनाया है बदमाशों ने शोरूम का ताला तोड़ लाखो रुपए के गहने और नगदी चुरा ली गटना करीब दो वज़े की है चोरों ने शोरूम के ठीक सामने वाले शोरूम के जीने का ताला भी तोड़ दिया था आकास जुएलर्स के मालेक आकास उनी ने बताया कि वारदात का पता सुबह चला जब लोग सैर करने के लिए निकले और उन्होंने ताले टूटे देखें शोरूम का शटर भी आदा खुलावाता और लोगों ने ही उन्हें फोन करके चोरी होने की ख़बर दी है वे तुरंद मौके पर बहुचे और पुलिस को फोन किया लेकिन संपर नहीं होगा कोरुना की तीसरी लहर को लेकर के वैग्जानिकों की तरफ से लगातार अलर्ड जारी रहा है वैक्सिनेशन की रफतार तेज करने की सलाह दी जा रहे है लेकिन हर्याना की तीसरी लहर से बचने के लिए वैक्सिनेशन की रफतार साथ गुरान बरानी होगी इसके दो प्रेमों कारण हैं पहला एक मई से एठारा मई से चम्वाले साल के लोगों का वैक्सिनिशन शुरू हुआ था और जाज़तर को कोविशील्ड वैक्सिन लगी हुई है अब इनकी दूसरी डोस के लिए 24 दिन का इंतराल 23 जुलाई को पूरा हो गया ऐसे लोगों को अब दूसरी डोस के लिए मैसेज भी आने लगे हैं इससे 18 प्लस उम्रवालों की दूसरी डोस का लोट 24 जुलाई से करीब दो गुना तक बढ़ जाएगा हर्याने के तमाम बडी कबरों में फिलाल इतना ही बने रहे निस राइटीं के साथ नमस्तु का माध्यमिक शिक्षा बूर्ड का परिणाम जारी हो चुका है जहां बड़ी कोवर्म आपस भी तक पहुचा रहेंगे माध्यमिक शिक्षा बोल्ड का परिणाम जारी हो चुका है तो वहीं शिक्षा मंदरी गोविन सेंग दोटासरा ने जारी किया परिणाम कि तीन वर्म आपस भी में 5,92,218 जात्र का हुआ था बंजी गरंट जिन मेंसे 2,35,954 अपस भी साथी साथ वानेजे वर्ग में थी एकत्य सदार नौसो त्रियानवे चात्रों का पंजी करनी जाए गया था तो महीं साथी साथ एकत्य सदार नौसो उननपे चात्र उपर सिफ हुए चली अब एक रुप कर देते है राजदानी जापुर के और जहां पर कुछ समय पहले पिट गोल डॉग ने एक 11 साल भी बच्चे के उपर हमला कर गया था उस हमले के अंदर गर 11 साल का बच्चा बे रहमी से घायर हो गया था और उसके चहरे के साथ-साथ शरीर पर कही घाव देखने के मिले दे और उसका इलाज राज़सान की राजदानी जैपुर के ऐसे पर सपताल के अंदर चलगा था और वह भी आई-सी-उ वाट के अंदर भरती भी बताया जारा है लेकिन इसी बीच बड़ी कबर तो यह सामना आ रही है कि डॉक्टरों का कहना है कि उसको जि वहीं दूसरी और कहना यह भी था कि जिस तरह से बाग या चीता काटता है उसी तरह से इस नजले के कुत्ते ने काटा है और यह बहुत ही हानिकारक है क्योंकि इससे जान का ख़त्रा साफ-साफ मंड़ा रहा है तो आहीं एक नजट आते है कि आपकर कर उस बच्चे के हालत अभी कहां तक सुधार बचा है और डॉक्टर का उस हालत में क्या कुछ रहना है पिटबुल नसली के डॉक के हमले में घायल हुई 11 साल के विशाल मिना की आज सरदरी की गए है सवाई मान सिंग अस्पताल में डॉक्टर रुक के उसके जग्म देख करके दंग रह गए है डॉक्टर ने खाये कि ऐसा लग रहे कि किसी कुट्टे ने नहीं बाग या शेर ने खाया हो करीब साड़े तीन घंटे चले ऑपरेशन के बाद विशाल का बाया कान पूरी तरह काटना पड़ा है फिलहाल आई सिउ में डॉक्टरों की टीम की निग्रानी में उससे रखा गया प्लास्टिक सरजरी विभाग के सीनियर प्राफिसर की देख रहे हुई और जैपुर के टैगोर नगर इलाके में चार दिन पहले डॉक ने विशाल पर हमला बोल दिया था उसी के बाद वैया अस्पताल में हैं सरजरी के बाद डॉक्टर जीयाश कालरा ने बताए कि चैरे सिर और आंग के पास वाले हिस्से को रिपैर किया गया है इसके साथ ही बाद कान के हिस्से को भी हटा दिया गया यह कान जादर जखमी हो गया और लटक रहा था डॉक्टर कालरा के साथ आपरेशन में मौजूद प्लास्टिक सरजन डॉक्टर अमिट शर्मा ने बताए कि अभी फेशल नर्व का एरिया अभी ठीक से रिपैर नहीं हुआ है जब बच्चे की कंडिशन में सुधार आएगा तब ठीक किया जाएगा अब तक हमने सतर फीज़ी से को रिपैर किया है और उन्होंने बताए कि अभी हमारा मेन उद्देशे बच्चे की लाइफ को सेफ करना था उसी के अनुरूप हमने ऑपरेट किया और फिलहाल बच्चे को आईसियू में रखा है लगातर मॉनिटरिंग की जा रही है और उन्होंने यह भी बताए कि इस ऑपरेशन के दोरान डॉक्तर सुष्षुत कालरा और डॉक्तर प्रेम भी शामिल रहे है मुही राहिस्तान के एर्पोर्ट से एक और बड़ी कबड सामना रहा है जहां पर राहिस्तान की राजदानी जैपूर के अंदर आज 10 फ्लाइटों को रद किया गया है इसके अंदर कर एर इश्या, इंडिगो और तमाम बड़ी फ्लाइट्स की कमपनिया हैं जिनकी फ्लाइट स्कूर्ट रद किया गया है आखिर का रद करने की पीछे का कारण क्या कुछ कह रहा है आई दिखते हैं हमारे इस खास रिपोर्ट में स्रिवार को जैपोर एर इरपोर्ट से दस फ्लाइटों को रद कर जया गया इन्डिया, स्पाइस जैट, इंडिगो, गो एर की फ्लाइटे शामिल है कुरुना की दूसरी लहर थमने के बाद में जैपोर एरपोर्ट से फ्लाइट उडान भी पर पा रही वहीं सूरत के लिए जाने वाला एक विमान खराब हो गया, जिसके बाद यातिरों के एरपोर्ट पर रोग गया है 18 जुलाई को एक साथ साथ फ्लाइट्स को रद किया गया था चैपुर एरिपोर से जाने वाली 10 फ्लाइट्स को रद किया गया है और 17 फ्लाइट्स दोपैर 2 बजे उडान बरेंगी एरिपोर्ट अथारिटी के नुसार सुबह पौने 7 बजे स्पाइस जाइड हम्दाबाद की फ्लाइट नमबर SG 34 मूंबई की फ्लाइट नमबर G8 390 सुबह 8 बजे गोयर कॉलकता की फ्लाइट नमबर G8 703 साइथ कई फ्लाइटों को रद किया गया वहीं बासीवी का वाल्ड नमबर 28 ल वौड हुगा और ऐसा पारशत महिंद्र देमन ने बताया पारशद महेंद्र दैमन ने बताये कि शहर का प्रमुख वाइड की रूप में जाना जाएगा वाइड नमबर 28 पूछने पर बताये सरकार द्वारा मनोनित पारशदों में सरवादेक तीन पारशद बनाए गए वाइड अठाई से नगर्पालिका शेत्र के सरवागन विकास में मनोनित पारशदों से सयूग की पूर्ण आशा रही की जिसतरह सरकार ने इन पर विश्वास किया उसी विश्वास पर खरव करने के लिए मनोनित पारशदों की एहम भूमिका होनी चाहिए साथी दैमन ने सभी मनोनित पार्षदों को बधाई एवं शुपकाम नहीं भी दी है आज के इस कारिक्रम स्वागत सम्मान के दोरान पार्षद महेंद्र दैमन दिलिप सैनी मनोनित पार्षद मुनीर खान राकी जैन का वाड की लोगों ने ढोल नगाडों के साथ में माला साफा शौल पेना करके सभी का मूँ मिठा कराया एवं ठंडाई विद्रत की जिस पर वाड वासियों का सभी ने आभार भी जताया है और कारेक्रम के दौरान सल्मान मंसूरी हनीफा खान मनोहर सन्नी जैन अब्दुलमजीद फूर बार्षद सुमेश विजय सिंग साहिद सैक्डों लोगों की मौशूद्गी में कारेक्रम संपा नहीं हुआ कि टोक्यों ओवल्मपिक चल रहा है और इसके अंदरगर्ष भारत ने सिर्वर मेडर हार सिर्वर बी कि मीरा बाई चानु ने टोक्यो ओलम्पिक में भारत को पहला मैडल दिला दिया है और वहीं उन्होंने 49 किलोग्राम वेट कैटेगरी के अंतरगर 202 किलो वजन उठागर के सिर्वर मैडल भारत के नाम दरवाया है तो आईए एक नज़र डालते हैं कुरी रिपोर्ट की और सिल्वर मैडल हासिल किया है इस तरह देश को वेट लिफ्टिंग में 21 साल बाद उलम्पिक मैडल मिला है इससे पहले 2000 में सिडिनी उलम्पिक में कर्णम मलेश्वरी ने ब्रॉंज जीता था मीरा बाई की सफलता इस माहिने में खास हो जाती है कि वे 2016 रियोंपिक में अपन मेरे पास ऑलम्पिक खेलने का अनुबव है मैं अपने पहले ऑलम्पिक में मैडल जीतने से चूप गई थी तब अनुबव की कमी के कारण में मैडल जीतने में सफल नहीं हो सकी और 2016 में रियोंपिक से ऑलम्पिक चैंपिन बनने तक कि उनकी कहानी जबरदस्त रही 2016 में जब वे भार नहीं उठा पाई थी तब उनकी नाम के आगे डिड़ नौट फिनिश लिखा गया था किसी प्लेयर से मैडल की रेज में पिछर जाना अलग बात है और क्वालिफाई ही नहीं कर पाना दूसरी बात है डिड़ नौट फिनिश के टैग ने मेरा का मनुबल तोड़ दिया था और 2016 ओलंपिंग में उनके इवेंड के वक्त भारत में रात थी और बहुत कम ही लोगों ने भेन नजारा देखा होगा जब वेट उठाते वक्त उनके हाथ अचानक से रुख गए यही वेट इससे पहले उन्होंने कई बार आसानी से उठाया था जातो र राइस्तान के अंदर स्कूलों को खोलने को लेकर के शिक्षा मंतरी गोविन से इंटो आसला अब अपने ही बयानों के अंदर उलस्ते में नजरा रहे हैं क्योंकि लगाता राइस्तान के अंदर बयान बाजी के दौर तो चलता है और इस बयान बाजी के दौर में कौन सा मं मंदरी क्या क्या देता है यह अभी तत सुनिष्चे दी नहीं हो पाता है उन खुद को जिसके आधार पर अब राजिस्तान की जनता को खामियासा इसका भुगर ना पड़ेगा जी हां आप सभी लोगता दू कि अभी कुछ ही समय पहले शिक्षा मंदरी गोविन सिंक रुटा हातार गमासान मच गया क्योंकि अभी भावत के अंदर तो लगाता हाकार मचा हुआ था कि आखिर किस प्रकार से स्कूलों को बोला जा रहा है क्योंकि ना तो बच्चों की वैक्सिनेशन हुई है और ना ही बच्चों के लिए कोई टीग है लेकिन वहीं कर इनके बयान और इस बैटक के दौरान तारीख सुनिश्यत नहीं की गई थी कि आखिरकार किस तारीख को स्कूलों को खुला जाएगा तो आपने आखिरकार क्यों बोला कि दो तारीख को हम अगस्त में स्कूल बोलने जा रहे हैं इसी वह लेकर कि अब मुख्य मंत्रिया शों के लोग न रखी गई है और वहां का फीड़बेक क्या कुछ है उसी के अधार पर राहिसान के अंदर स्कूलों को खोला जाएगा और अभी सुनिश्यत नहीं है कि दो अगस्ते ही स्कूलों को खोला जाएगा या फिर इसकी डेश्ट को एक्स्टेंड किया हजा सकता है तो इसी के साथ आप देगे हमारी एक खास रिपोर्ट कि आकिरकार डोटाजरा नहीं क्या कहाटा और उसके बादे मुख्य मंतरी अशूब गैलोजनेस्मेंट पलटवार में क्या कुछ कहा सिक्साव भाग से तुड़े वे मनिम्ट के मंतरी जी कि अध्यक्स्ता में जो केमिनेट और राजे मंतरी प्रिशती जो बैठक ती उसमें होए है पहला पैसला तो यह वहा है कि विद्याले खुलने का दो अगत से पैसला हुआ है जो गैडनाइन जारी की जाएगी स्वास्ते भाग और ग्रविब भाग से चर्चा करके वो कलिया परसों में तैयारी कर ली जाएगी और उसके बाद में उस गैडनाइन के आधार पर विद परीश के अंदर दो अगस्ते सबी कक्षाओं के बच्चों के लिए स्कूल खोलने की शिक्षा मंतरी गोविन सेंग डोटासरा की गोशना को मुख्यमंतरी अशूक गहलूत ने एक दिन बाद ही बदल दिया है सरकार ने दो कस्ते सकूल खोलने की गोशना से यूटन लेते हुए अब पांच मंतरियों की कमीटी बना दी है यही कमीटी सकूल खोलने की तारीक और किस कक्षा तक के बच्चों के स्कूल बुलाए जाए यह तैय करेगी इस समीधी में शिक्षा मंतरी गोविन सिंग डुटासरा के अलावा स्वास्ते मंतरी रगु शर्मा, क्रशी मंतरी लाल चन कटारिया वहीं उच्षा मंतरी राज्य मंतरी भवर सिंग भाटी और तकनी के शिक्षा राज्य मंतरी सुभाश गर्ग मौजूद है शिक्षा मंतरी गोविन सिंग डोटासरा ने एक दिन पहले गुरुवार की रात को कैबिनेट की बैठक के बाद दो अगस्ते सबी कक्षाओं के स्कूलों को खोलने की घोशना की थी स्कूल कॉलिज खोलने की S.O.P. तै करने को लेकर गया मुख्यांतर शोक गहलोत ने शुक्रवार की रात वर्चूल बैठक करके शिक्षा मंतरी की घोशना को पूरी तरह पलट दिया है मुख्यांतर शोक गहलोत ने का की कोविट महामारी की संबावित तीसरी लायर को देखते हुए शिक्षाओं संस्थानों को खोलने की S.O.P. के संबंद में गहन विचार विमर्श कर फैसला लिया जाना चाहिए इसके लिए मंतरियों की समीती भारत सरकार के स्वास्ते और मानव संसाधन मंतरा लियो ICMR के साथ जिन राजियों में स्कूल कॉलिज खोले हैं वहाँ से संपर करके उनके अनुभव और फीड़बैक पर चड़चा करेगी साथी भारत सरकार दोरा जारी दिशान निर्देशों की जानगारी लेकर के शिक्षान संस्थानों को खोलने की तारीक और एसोबी के संबन में निर्दय लिया जाएगा वही कल सिकंद्रा के अंदर गुरुपूर्णिवा के परव बड़ी धुमधाम से लोगों ने परव मनाया है और अपने गुरुओं का स्वागत समान किया तो आईए नसे डालते हैं कुरी बोट के और गुरु पूर्णिमा पर्व बड़ी धुमधाम से मनाया गया है तो वहीं कजबे के मंदिरों में धार में कारेकरमों की धूम रही है वहीं लोग अपने गुरुओं का पूजन करते नजर आए है कजबे के श्रीडाम मंदिर आश्रम पर लोग बड़ी संक्या में नजर आये तो जगे जगे बजन सत्संगों का आयुजन भी हुआ है गुरु पूर्णिमा के परवपर मंदिरों में प्रसादी का वितरन किया गया तो वहीं गंगा माता मंदिर में महिलाओं ने सत्संग किया है और मानिता के अनुसार असांड शुल्क पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा के रूप में मना आया जाता है इस दिन शिष्चे अपने गुरू की विशेश बूजा करता है और ज्यदा शक्ती दक्षिना पुष्प आधी बेट करता है मैं उद्यपरवाटी के अंदर लाइन डालने को लेकर के विरोध प्रदर्शन क्या क्या है और इस विरोध प्रदर्शन के पीछे की वज़य आखिरकार क्या कुछ कह रही है आई जन्तर मारी स्थास रिपोर्ट से उद्यपरवाटी पहाडिया ग्राम में स्थेत नहरा गाउं में आम रास्ते से एक तरफ बिजली बोड द्वारा फोपो पर 11000 की लाइन डाली जा रही है इसको लेकर के नहरा गाउं के लोगों ने लाइन डालने वाले ठेकादारों के सामने विरोध प्रदर्शन किया और सरकार को कारे को रुकवा दिया गया गाउं की समाच से भी खेमचंद स्वामी वे विशनु स्वामी ने बताया है कि बिजली बोड द्वारा 11000 की लाइन अंदर ग्राउंड केबल लाइन डाली जाए जिससे भविश्य में किसी प्रकार का हाथसा नहीं हो विजली बोड द्वारा जो लाइन डाली जा रही है वै आम रास्ते पर बनी सीसी रोड से मात्र दो फूट की दूरी पर ही है जिससे बड़ा हाथ सह हो सकता है और इसी दोरान लालचन, मिटावा, कुंदन स्वामी, राजकुमार स्वामी, रणजीत, गुर्जर, कालूराम स्वामी सहिद कई लोग मौजूद रहे इसको उद्वपरवाटी में जीयो के टावर है उसको कनेक्शन दे हमारे कोई अहत्राज नहीं पंटू इसको अंडरलाइन लाइन गिर जाए हम मांग नहीं माने लजाएगी तो हम गाउं के दढ़ना परतर्शन करेंगे इसको भूगर ताल पर बेटेंगे गाउ नौरा के अंदर जो सिसी रोड जा रहा है ना उसके मजदी की पोल लगा रहा है दूर गटना होने का अप्सांस जाता है उसके अंदर तो उसका अंडरलाइन करी जाए बर साथ का मोसम में प्रसाथ कर देते हैं दौसा जलेगी और जहां पर आप सभी को कता दो कि ना दौसा जले की उखंड मुख्याले लाल सोट पर शनिवार को नात समाज की लोगों ने जो दिपा फुले सरकल से बाइक रैली निकाल करके HDM कारेले तक प्रतरशन किया है साथ आप सभी को बदा दू कि आज तक अपने मांग और प्रतरशन तो सुने होंगे और देखी भी ह लेकिन नात समाज की लोगों ने शनिवार को हिंदी का एक ऐसा शब्द गौर्खा धन्दे परबैन लगाये जाने की मांग को लेकर के बाइक रैली निकालते हुए लाल सोट SDM गुपाल जंगिड को ग्यापन सौपा है नात समाज की लोग जिला अध्यक्ष, गिरिराज, पूर अध्यक्ष, लक्षमी नारेन, जगदीश, मुकेश योगी साहिद दर्दनों लोगों का कहना है कि नात संप्रदाय वे सनादन धर्म के गुरू गौरक नात के नाम को गलत कारियों से जोडने के विरोध है गौरक धन्दे शब्द पर लगे बैन लगाये जाने की मांग की है नात संप्रदाई के लोगों ने कहा कि गुरू गौरक नात के नाम का गलत तरीके से प्रयोग करना उचित नहीं है इससे धारमिक भावनाओं पर चोट लगती है और उन्होंने मांग करते वे कहा कि इस शब्द पर पूर्ण नितय बैन लगाये जाए इसका प्रयोग करने वालों के खिलाव कानूनी कारवाई भी की जाए वहीं पर प्रदीश ये अंदर भारती है मजदूर संग की स्थापना का दिवस मनाया गया है तो आईए दिखते हैं कि अखिर करी कौन सा इस्थापन दिवस है और किस प्रिकार से और कहा कहा पर इसको मनाया गया भारतिय मजदूर संग की स्थापना भारतिय डाग कर्मचारी संग द्वारा भारतिय मजदूर संग का सरसर्थवा इस्थापना दिवस बहुत ही दूमधाम से मनाया गया भारतिय मजदूर संग मजदूरों के लिए मजदूरों द्वारा मजदूर हित में कारे करता है कारेक्रम के अतिक्ष्टा मालीराम स्वामी सायग महासचेव भारतिय ग्रामी डाक सिवाग संग नेकी है कारेक्रम के मुखहत्यती सुनेल अगरवाल महासचेव भारतिय प्रशासनिक शाका एवं विकास तिवारी शेत्री संगटन मंतरी भारतिये डाक करमचारी महासंग रहे है सुनेला गरवाल ने बताए कि आज यह उत्सव राहिस्थान के सबी मंडल मुख्यालों में मनाया जा रहा है और यह कारिकरम राहिस्थान में 2100 से जादा जगों एवं डाक करमचारियों संग द्वारा 50 से जादा जगों पर बनाया जा रहा है वहीं संक्य शेत्रिय संगटन मंत्री विकास सिवारी ने बताए कि भारतिय मजदूर संक्य स्थापना शूने से श्रष्टी रचना का संकल्ब था इसकी स्थापना का उदेश अता कि मजदूर शेत्र में एक ऐसे श्रमिक संगटन का गठन करना जो मजदूरों का मजदूरों द्वारा मजदूरों के लिए सद्धान पर राष्ट है उद्योग हित्वे मजदूर हित्ष लिए कारेगे वही खबर उद्यपुरवाटी से जहां पर एक यवग ने मामला तर्श रहा है थाने के अंदर मारपीट और जान से मारने का आखिर कर उसने गेम मार पीट्वै जानलिवा हमला करने का मामला तरच कर वाया पुलिस ने मामला दरच कर कारिवाइश शूरू कर दी है जानकर इक अनुशार गौरी शंकर सेनी पोत्र प्रलाद धानी बोरोली तक चौकडी चला थाना खंडेला राद लगबग 17 बजे 22 बाइक से निमका थाना पुलिस थाने में परीजनों को खाने देने के लिए जा रहा था इसी दोरान जडाये के नजदीक कुछ लोगों ने हमला कर दिया और मारपीट कर रुपय चीन करके ले गए गाउं के कई लोगों ने मारपीट करने वालों को गिरफ्तार करने की बांग भी की और रात को जब ये थाने पर गया तो पैसे और खाना दोनों लेकर गया था तो जैसे ये जडाया पहुचा वा जाते वो सामने वाले जो विपक्स पार्टी थी वो जडाया इसको मिली इसके गाड़ी को रोग कर इसके साथ मार पीटी और जानलेवा मला किया तो हम परसासन से ये आगरे करते हैं कि जल्दी से जल्दी जो इनके साथ उज्याती की उन लोगों को कानूनी कारवाईब में लेकर उनके साथ सजा दी जाए उनको और परिवार को न्याई दिलाए जाए